कि आप लोग काफी अच्छे हैं मैं आपका स्वागत करता हूं और जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख पार आज मैं बात करने वाला हूं इस प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन दबा दिए तक कि आपको मेरे वीडियो की नोटिकेशन मिलती रहें साथी साथ में बताना चाहूंगा कि आप चाहें तो हमारे चैनल का मेंबर बन सकते हैं जिसके लिए आपको सिंपल सा प्रॉसस है इस जोईन वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है बीकॉम वाले आप्शन में जाना है और यहा अपना असाइंडमेंट से इत्मिनान से लिख करके जमा कर सकें और साथी साथ आपको 40% डिसकाउंट पर नोट्स भी प्रॉइड कराई जाएंगी अगर आप हमसे लेना चाहेंगे तो ठीक है तो यह सारी बेनफिट्स आपको मिल जाती है इसके लाव मैं बोलना चाहूंग करते हैं बट अभी 2020 से आपका जो है बीकॉम नीव हो गया है नया कोर्स हुआ है तो बीकॉम नीव के उपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर फिकॉम नियू जो आपका फर्स्ट येर है और थर्ड येर है तीनों से रिलेटर जितने भी सारी प्लेलिस्ट है व इंपॉर्टेंस ओफ बैंकिंग ठीक है ना तो यहां जो बात बुली के वो यह है कि ए बैंकिंग का मतलब होता है एक ऐसी सर्वेस जो की बैंक के द्वारा पुर्वाइट की जाती है जो की कस्टमर्स को एक तरीके से मौका देती है कि वो बैंकिंग को ऑनलाइन चेक कर सकते हैं अपने अकाउंट का बैलस चेक कर सकते हैं वो अपने लोन की पेमेंट ऑनलाइन कर सकते हैं परसनल लोन के लिए वो अपलाई कर सकते हैं इतनी जितनी भी सारी सर्विसेस आपको बैंक जाकर करने होती है वो आप घर बैठे इनके अप्लिकेशन सारे कामों को कर पाते हैं It includes a range of services अब इसमें बहुत सारी services आ जाएंगी जैसे कि electronic fund transfer हो गया आप में NEFT का नाम सुना होगा National Electronic Fund Transfer उसी के तरह EFT होता है Electronic Fund Transfer उसके पाद आपका automatic tailor machine होता है ATM की services आपको मिल जाती है Electronic data interchange यहाँ पर बहुत ही असानी से हो पाता है Credit card का option आपको मिलता है Electronic or digital cash यह भी options आपको यहाँ पर मिल जाते हैं E-banking has certain advantages over the traditional banking system as stated below जिसके कुछ फाइदे हैं फाइदे को आप importance में लिखोगे कौन-कौन से ऐसे फाइदे हैं जिसके बारे में किक करके हम बात करेंगे चलिए देखते हैं So it provides 24 hours 365 days a service to the customers of the bank तो यह bank के customer को एक तरीके से 24 hours 365 days services provide करता है free of cost तो नहीं बोलूँगा charges तो आपको लगते हैं पर उस application को इस्तमाल करने के charges नहीं लगते उस application के अंदर जो services है उसको इस्तमाल करने के लिए आपको charges भले लग सकते हैं पर देखो कितनी अच्छी बात है कि आपको कुछ भी करने के लिए bank जाने का वाशकता नहीं है आप घर बैठे सारे काम को कर पाते हो right it lowers the transaction cost transaction cost का जो खर्चा ही है इसको एक तरीके से you know reduce कर देता है कम कर देता है it includes एक तरीके से sense of financial discipline and promotes transparency यह एक तरीके से लोगों के अंदर you know financial discipline लाता है कि पैसे जो खर्च करने है वो कैसे करने है कहा करने है क्योंकि आप सारी चीज़ों का record रख पाते हो आप देख पाते हो और transparency पी प्रमोट करता है sometimes जो होता है कि bank charges के नाम पर banks बहुत पैसे निकाल लेते हैं आपको पता भी नहीं चलता है ना तो जब आप e banking करोगे तो आपको हरी चीज़ की जानकारी होगी आपके साथ fraud होने के chances भी बहुत ही कम रहेंगे so these are the benefits now customers can make the transactions from office, home or while traveling via cellular phones अब जो customers है वो ऐसा नहीं है कि वो उनको ATM पे जाना पड़ेगा या bank पे जाना पड़ेगा किसी काम को करने के लिए customers जो है जो है जो घर पे बैठे अपने office पे बैठे अपने traveling करते हुए अपने cell phone के माधियम से वो transactions को कर पाते हैं बहुत ही आसानी से है ना e-banking through electronic system continues to expand and expand देरे-देरे करके यह और बड़ा होता जा रहा है while most traditional financial institutions offers online banking services web-only banks have also become strong competitors है ना तो अभी के time पर आपको पता है कि सारे चीज़ें जो की online हो रही है तो सारे के सारे banks जो है अपना-पना application निकाल रहे हैं या जो web-only banks है जो की सिर्फ website के तुरू अपने services प्रवाइड करते हैं उनके बीच में भी अच्छा competition है वो भी अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं for example e-trade bank operates online while also providing customers with access to ATMs तो यह एक तरीके से bank की बारे में बोला जा रहा है e-trade bank को भी bank है जो की एक तरीके से लोगों को customer service provide करता है online भी provide करता है साथी साथ ATM के माधियम से भी चीज़ें जो है provide करता है these e-banks and e-branches provide nearly every immediate financial service like obtain cash, check account balance, transfer funds, direct deposits, pre-authorized payment of bills, cards, rents, etc so these are the services that they provide to the customer जिसके currency इनकी जो demand जो popularity है वो भी बहुत आसानी से चल रही है so these are the benefits मैं और ज्यादा इसको लंबा नहीं करना चाहता नहीं तो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा हला कि यहां पर सिर्फ आपसे importance पूछा गया था आप अगर इतना लिख दोगे तो बहुत है ठीक है तो आगे हुट आपको यह वीडियो काफी पसंद आओगा पसंद आए तो प्लीज लाइक कमेंट और शेयर करें मिलता एंगले वीडियो में अपना ख्याल रखें बाबाए थांक यू